Hello everyone, I am Santosh Pannu and you are learning English with me. Okay, so let's get started. अब आप हेडिंग बनाएंगे पास्ट टेंस। पास्ट टेंस में सबसे पहले हम मेंशन करेंगे सिंपल पास्ट, और इसी का दूसरा नाम क्या होता है? Past indefinite tense. Simple past, ठीक है। सिंपल पास्ट की अगर हम बात करें बच्चों तो क्या पहचान हमारे सामने है। जैसे मैंने एक सेंटेंस लिखा, she wrote a letter, ऐसे लिख दिया। अब सबसे पहले ये हमारा सब्जेक्ट है, ये वर्ब है, ये ऑब्जेक्ट है। अगर मैं इसको लेके आऊं तो ये बनेगा ए लेटर, हो गया। अब ये देखिए ये पास्ट टेंस है। पास्ट टेंस की हेल्पिंग वर्ब क्या बनती है? ये पास्ट टेंस है तो पास्ट की हेल्पिंग वर्ब हमारी होती है वॉज और वर, ठीक है। लेटर के साथ हम क्या यूज करेंगे? वॉज। मेन वर्ब किसमें जाएगी? अपने थर्ड फॉर्म में, रिटन बाय हर। और ये आपका बन गया बच्चों एक्टिव से पैसिव, किसमें? सिंपल पास्ट टेंस में, ठीक है। अब आप सोच रहे होगे कि अगर मैं यहाँ पर सीधा लिख देती है लेटर रोट, तो ये गलत मीनिंग क्या देता? रोट के साथ जब आपने शी लिखा है तो इसका मतलब है एसवीओ कॉम्बिनेशन में ये सेंटेंस है, और इसका मतलब है कि इस एक्शन को कौन कर रही है? शी कर रही है। लेकिन अगर आप यहाँ पर लिख देते ए लेटर रोट, तो इसका मीनिंग होता कि लिखने की क्रिया को कौन कर रहा है? ए लेटर कर रहा है। जबकि हम कहना क्या चाहते हैं, पत्र को लिखा गया, यानी कि जो पत्र है वो हमारी एक्शन का रिजल्ट है, और इसीलिए ये पैसिव फॉर्मेट बन गया। आप चाहो तो उत्तर की पड़ताल कर सकते हो। बी के फॉर्म के बाद मेन वर्ब अगर अपने थर्ड फॉर्म में है तो डेफिनेटली ये पैसिव फॉर्मेट में है। क्लियर? एक और एग्जांपल देख लेते हैं। <clears throat> शी इन्फॉर्म्ड मी, शी ने मुझे इन्फॉर्म कर दिया था, शी इन्फॉर्म्ड मी, ठीक है। तो कैसे बना देंगे देखो, मी को इधर लेके आओ, I, I was informed, I was informed by her, तो ये आपका आंसर बन जाएगा यहाँ पर, ठीक है। बी के फॉर्म के बाद अगर मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म है तो that is active to passive. Clear है बच्चों? तो सिंपल पास्ट में आपको क्या करना है, क्या हेल्पिंग वर्ब आपकी तैयार हुई, वॉज वर मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म। ऐसा कब करोगे? जब आपका Active Voice वी टू में लिखा होगा। क्लियर? आगे बढ़ लेते हैं। नेक्स्ट आता है बच्चे हमारा past continuous tense. Past continuous, क्या पहचान है पास्ट कॉन्टिन्यूअस की? यानी कि was were plus verb plus I N G, यही पहचान है हमारी। अगर मैं यहाँ पर एक सेंटेंस लिख देती हूँ, he was taking his lunch, वो अपना लंच कर रहा था, ठीक है। तो अब ये देखिए, सबसे पहले his lunch को इधर लेके आओ, his lunch was Being taken, being taken by him, और ये आपका आंसर हो जाएगा। देखिए वॉज टेकिंग पास्ट कंटिन्यूअस था तो वॉज हमने यहाँ पर रखा कंटिन्यूटी के लिए बीइंग, और मेन वर्ब चली गई हमारे थर्ड फॉर्म में। बी के किसी फॉर्म के बाद अगर मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म है इट मीन्स ये पैसिव फॉर्मेट तो है, तो इसीलिए ये बन गया आपका पैसिव। कंटिन्यूटी वर्ड जहां भी आएगा आपको अपनी तरफ से बीइंग लगाना है, क्लियर। चाहे वो प्रेजेंट कंटिन्यूअस हो, चाहे वो पास्ट कंटिन्यूअस हो, चाहे वो फ्यूचर कंटिन्यूअस हो, कंटिन्यूटी को शो करने के लिए बीइंग प्लस मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म, ये आपको यहाँ से शॉर्टकट मिलना चाहिए, ठीक है। यहाँ तक समझ आ गया। उसके बाद और बात करते हैं बच्चे, तीसरे नंबर पे हमारा आता है पास्ट परफेक्ट। पास्ट परफेक्ट क्या पहचान होगी पास्ट परफेक्ट की? हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, यही होगा। एग्जाम्पल लिखिए, अगर मैं यहाँ पर ये लिख देती I had taught English, I had taught English, ठीक है। तो अब हम इसका जब बनाते तो कैसे बनाते, English हैड, हैड को चाहिए वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो बी का थर्ड फॉर्म क्या होता है, बीन, और मेन वर्ब चली जाएगी अपने थर्ड फॉर्म में, यानी कि टॉट बाय मी, क्लियर। अब अगर आप सोचो कि मैम हैड को थर्ड फॉर्म चाहिए तो थर्ड फॉर्म तो हमारा टॉट है ही, तो ऐसा करने का क्या नुकसान होता बच्चों? I had टॉट जब आप लिख रहे हो तो इस एक्शन का ये मतलब है कि इस एक्शन को कौन कर रहा है, आई कर रहा है। अगर आपने लिख दिया होता English हैड टॉट, बीन ना लगाते तो फर्क क्या पड़ता बच्चों? इसका मीनिंग होता कि हैड टॉट के एक्शन को कौन कर रहा है, English कर रहा है। क्या English पढ़ाने के एक्शन को कर सकता है? नहीं। इस एक्शन का जो एक्टिव डूअर होगा वो ह्यूमन बीइंग होगा, पर्सन होगा, और English वो है जिसको पढ़ाया गया। इट मीन्स आपको यहाँ पर लगाना पड़ा बीन, क्लियर। इसीलिए बी का थर्ड फॉर्म की जरूरत पड़ी हमें बीन की, क्लियर। अब बच्चा जल्दबाजी में क्या करता है, जब एरर फाइंडिंग आती है बच्चे तो वहां पर वो इस बीन को मिस कर देता है। जब आप पीछे जाके एक्सप्लेनेशन पढ़ते हो तो वहां पर पढ़ते हो कि भाई हैड और टॉट के बीच में बीन आना चाहिए था, और उस मौके पे आपको पता ही नहीं लगता कि ये बीन क्यों लगाया गया। तो आज के बाद आप क्या सोचेंगे कि बीन जब हम लगाते हैं तो हम पैसिव डूअर को डिनोट करते हैं इससे, ठीक है। और दूसरे शब्दों में कहें तो एक्शन को इंपॉर्टेंस दे रहे होते हैं, ठीक है। अगर मान लीजिए ये बीन ना लगाते तो बहुत ही ज़्यादा स्टूपिड आंसर बनता ये कि English ने English को पढ़ाया, ऐसा नहीं होगा। English को पढ़ाया गया, इसीलिए हमें क्या चाहिए होगा, बीन चाहिए होगा, ठीक है। तो इस बीन की इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है बच्चों, क्लियर। एक और एग्जाम्पल और करके देखते हैं इसी से रिलेटेड। अगर यहाँ पर एक sentence होता the doctor has saved the patient. अब इसको चेंज करो एक बार, कैसे करोगे? सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिखा, हमारा जो ऑब्जेक्ट है उसको सब्जेक्ट बना के लिखा, द पेशेंट, ठीक है। अब मैंने लिख दिया हैज और मैंने इसके साथ सीधा लिख दिया सेव्ड बाय द डॉक्टर। तो इस सेंटेंस का क्या मतलब है, हम कहना क्या चाह रहे थे और मीनिंग क्या जा रहा है। देखो, अगर मैंने लिखा कि the doctor has saved the patient, तो इसका मीनिंग ये है बच्चों कि बचाने की जो क्रिया हुई है वो किसने की है, डॉक्टर ने की है। किसको बचाया है, पेशेंट को बचाया है, ठीक है। बचाने वाला है डॉक्टर, बचा किसको रहा है, पेशेंट को, ठीक है। अगर आपने ऐसे लिख दिया कि द पेशेंट हैज सेव्ड, तो इसका मीनिंग क्या निकलेगा कि पेशेंट ने बचा लिया। हम कहना क्या चाह रहे थे कि पेशेंट को बचा लिया गया, जबकि मीनिंग क्या जा रहा है, पेशेंट ने बचा लिया। तो बिल्कुल आपका अर्थ का अनर्थ हो जाता है यहाँ पर। तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर बीन लगाना पड़ेगा, और जिससे ये मीनिंग आएगा कि भाई पेशेंट को बचा लिया गया डॉक्टर के द्वारा, ठीक है। यहाँ पर बचाने वाला डॉक्टर है और जिसको बचाया जा रहा है वो हमारा पेशेंट है। और यही भाव कब आएगा, जब आप बीन लगाओगे। तो ये जो छोटा सा बीन आप वर्ड यूज कर रहे हो, इसकी इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है बच्चों। और क्योंकि हमें प्रैक्टिकल लाइफ में कई बार कहना पड़ता है कि डॉक्टर ने बचा लिया, Active Voice है, और पेशेंट को बचा लिया गया, ये हमारा Passive Voice है। According to the situation we do use these sentences in our day to day life, right. तो ऐसे हम इनको यूज करते हैं। क्लियर हुआ यहाँ तक? ये था हमारा पास्ट टेंस बच्चों। अब आप हेडिंग बनाएंगे फ्यूचर टेंस। फ्यूचर टेंस में हम एक्टिव से पैसिव कैसे चेंज करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हेडिंग बनाओ फ्यूचर टेंस, क्योंकि चौथे का इसका भी नहीं बनेगा। आपको प्रेजेंट टेंस में ऊपर वाले तीन का बनाना है, simple present, present continuous, present perfect. चौथे का नहीं बनाओगे, क्यों? क्योंकि बी के दो फॉर्म यूज हो जाते हैं, गॉट इट। उसके बाद आप पास्ट टेंस में भी सिंपल पास्ट, पास्ट कॉन्टिन्यूअस और पास्ट परफेक्ट, चौथे पार्ट का फिर से नहीं बनाओगे, क्योंकि ऐसा करने से बी के फिर से दो फॉर्म यूज हो जाएंगे। तो अब तक हमने सिक्स का बना लिया है, ठीक है, प्रेजेंट के तीन, पास्ट के तीन। अब आते हैं फ्यूचर टेंस में किसका बनेगा किसका नहीं बनेगा। तो सबसे पहले बच्चों हेडिंग बनाएंगे simple future. Simple future, simple future की हमारी क्या पहचान है? जैसे मैंने यहाँ पर लिखा आई विल टीच इंग्लिश, मैं इंग्लिश पढ़ाऊंगी, राइट। अब ये देखिए कि सबसे पहले हमारा ऑब्जेक्ट क्या है, इंग्लिश। इंग्लिश विल, अब हमने एक कॉन्सेप्ट पढ़ा हुआ है, हमारी मेन वर्ब इसमें किस में जाएगी, थर्ड फॉर्म में। तो टीच का तो मैं क्या बना दूंगी, टॉट बना दूंगी, लेकिन विल हमारा मॉडल वर्ब है जो फ्यूचर टेंस में अनसर्टेनिटी को शो कर रहा है, ठीक है, क्योंकि फ्यूचर हमारा कभी भी सर्टेन नहीं होता। और यही रीज़न है बच्चों कि सिर्फ फ्यूचर टेंस में हम यूज़ करते हैं विल और शैल का, राइट। ये मैं टेंस में बहुत ज़्यादा डिटेल से आपको पढ़ा चुकी हूँ।
तो हर मॉडल के बाद अब यहाँ पर आपको बेस फॉर्म चाहिए होगा और इसलिए हमें याद करना पड़ेगा बी को, ठीक है। उत्तर की पड़ताल भी आप कर सकते हो। बी के फॉर्म के बाद मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म है, इट मीन्स ये एक्टिव से पैसिव बन चुका है। तो यानी कि English will be taught by me, English will be taught by me, तो आप यहाँ पर ऐड कर देंगे बाय मी। क्लियर हुआ? तो आपने नया क्या जोड़ा इसमें बच्चों, फ्यूचर टेंस में मिलेगा आपको विल और शैल, और इसके बाद आपको जोड़ना है बी, और इसके बाद जोड़ना है मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म। ये आपका हो जाएगा सिंटैक्स इसका, ठीक है, कि भाई विल शैल के बाद बी और बी के बाद मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म। क्लियर? एक और, अ, सेंटेंस बना लेते हैं। एक सेंटेंस मैंने लिखा, she will mop the floor, she will mop the floor. तो कैसे चेंज कर देंगे इसका? सबसे पहले द फ्लोर को इधर लेके आओ, the floor will be mopped, main verb का थर्ड फॉर्म बाय हर, और ये आपका बन गया बच्चे पैसिव। चेक करो, विल के बाद बी और बी के बाद मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म, इसका मतलब ये पैसिव बनाया गया है, ठीक है। The floor will be mopped by her. Clear? तो सिंपल फ्यूचर के आपको ऐसे बनाने हैं बच्चों, विल शैल के बाद बी लगा करके मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म लिख दोगे तो एक्टिव से पैसिव इसका बन जाएगा। Clear? Next comes future continuous tense, future continuous tense, ठीक है। फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस की हमारी पहचान क्या होती है? जैसे सपोज करिए आप इसको लिखते हो I will be narrating a story, I will be narrating a story, ऐसे लिख दिया बच्चे। जब आप इसको चेंज करोगे, ये हमारा Active Voice है कि मैं एक कहानी सुना रही होंगी, यानी कि फ्यूचर के किसी मोमेंट पे कोई एक्टिविटी गोइंग ऑन होगी, चल रही होगी, ठीक है। जब हम इसको चेंज करेंगे तो सबसे पहले ए स्टोरी विल बी, और कॉन्टिन्यूटी के लिए हमें चाहिए होगा बीइंग, और मेन वर्ब जाएगी अपने थर्ड फॉर्म में, यानी कि नरेटेड बाय मी। लेकिन ग्रामर का कॉन्सेप्ट गलत हो गया यहाँ पर। क्या गलत हुआ बच्चों? विल के बाद बी फर्स्ट फॉर्म का आना जरूरी है और कॉन्टिन्यूटी के लिए बीइंग लगाना जरूरी है, और ऐसा करने से फिर से वही प्रॉब्लम क्रिएट हुई कि सेम वर्ब के दो फॉर्म अप्लाई हो गए एक साथ, बी हमारा फर्स्ट फॉर्म और बीइंग हमारा पांचवा फॉर्म, राइट। तो यानी कि बी के यहाँ पर दो फॉर्म आप देख पा रहे हो। अगर हम बनाने की कोशिश करें तो क्योंकि ग्रामर को फॉलो करेंगे तो हर मॉडल के बाद बी का आना जरूरी है और कॉन्टिन्यूटी के लिए बीइंग का लगना जरूरी है, और अगर हम ऐसा करते हैं तो बी के दो फॉर्म एक जैसे इकट्ठे यूज हो जाते हैं जो कि एप्लीकेबल नहीं है।
इसीलिए बच्चों फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस का कभी भी एक्टिव से पैसिव नहीं बनेगा, राइट। मतलब अगर हम बनाने की कोशिश करें तो बी के दो फॉर्म यूज हो जाते हैं जो कि एप्लीकेबल नहीं है, ठीक है। तो फ्यूचर टेंस में हमने किसका बनाया, सिंपल फ्यूचर का बनाया, फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस का नहीं बनेगा, राइट। और आपके सामने रीजन है क्यों नहीं बनेगा, ठीक है। Next comes future perfect, check कर लेते हैं बनेगा कि नहीं बनेगा, ठीक है। फ्यूचर परफेक्ट, अगर हम फ्यूचर परफेक्ट की बात करें बच्चे तो फ्यूचर परफेक्ट का एग्जाम्पल देखिए। अगर मैंने यहाँ पर एक सेंटेंस लिखा, she will have written a letter, ये है बच्चों फ्यूचर परफेक्ट। फ्यूचर के किसी मोमेंट पे काम पूरा हो चुका होगा, दैट इज फ्यूचर परफेक्ट। अगर हम इसको बना के देखें तो ए लेटर विल हैव, मॉडल को मिल गया अपना फर्स्ट फॉर्म हैव. अब हैव को चाहिए थर्ड फॉर्म, ठीक है, तो बी का थर्ड फॉर्म लेके आइए बीन, और मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म हो गया यहाँ पर रिटर्न, ठीक है, और बाय हर। आप देख रहे हो बच्चे यहाँ पर एक वर्ब के, सेम वर्ब के दो फॉर्म यूज नहीं हुए। एक तो हमने बी की थर्ड फॉर्म बीन का यूज किया है और मेन वर्ब राइट का रिटर्न बनाया है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत अच्छे से बन गया है आपका। तो ये देखिए, a letter will have been written by her, right. तो आप क्या कर रहे हो, फ्यूचर परफेक्ट का इजीली बन सकता है, ठीक है। अब देखिए सिंपल फ्यूचर का बनाओगे, फ्यूचर परफेक्ट का बनाओगे, फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस का नहीं बनेगा और फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस का फिर से नहीं बनेगा, क्योंकि बी के फिर से दो फॉर्म यूज हो जाएंगे। क्लियर? तो अभी मैं एक बार समअप कर देती हूँ कि टोटल 12 टेंस में से, टोटल हमारे पास 12 टेंस है बच्चों, तो प्रेजेंट में हमने कितने का बनाया, देखो प्रेजेंट टेंस में हमने ऊपर वाले 3 का बनाया, पास्ट टेंस में हमने फिर से 3 का बनाया, लेकिन फ्यूचर टेंस में सिर्फ और सिर्फ हमने बनाया 2 का। सिंपल फ्यूचर, एक तो हमने किसका बनाया है सिंपल फ्यूचर, और दूसरा हमने बनाया है फ्यूचर परफेक्ट, फ्यूचर परफेक्ट, ठीक है। तो यहाँ पर सिर्फ बने 2 बच्चे, तो देखो सिक्स प्लस टू यानी कि एट, टोटल हम 12 टेंस में से 8 का एक्टिव से पैसिव बना सकते हैं। बाकी का क्यों नहीं बना सकते, क्योंकि ऐसा करने से बी के दो फॉर्म यूज हो जाते हैं जो कि english grammar में एप्लीकेबल नहीं है, कॉन्सेप्ट गलत हो जाता है इससे english grammar का, तो इसलिए हम नहीं बना पाते। क्लियर है बच्चों? तो सबसे पहले मैंने आपको टेंस का बनाना क्यों सिखाया बच्चों, क्योंकि जब आप इंटेरोगेटिव कैटेगरी करोगे तो वहाँ पर आपको हेल्पिंग वर्ब दिखेंगी। डू डज अगर आपको दिख रहा है तो प्रेजेंट हेल्पिंग वर्ब है, डिड अगर आपको दिख रहा है तो पास्ट है। तो यहाँ पर आपका एक स्टेप बन जाएगा कि आपको टेंस का पता लग जाएगा, और क्योंकि आपने अभी सिंपल का बनाना सीख लिया है तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। तो इसीलिए सबसे पहला स्टेप है आपका, आप इनका बनाने सीखें कि सिंपल आप 12 टेंसेज में से सिर्फ और सिर्फ 8 का बना पा रहे हैं। क्लियर? अब हम आगे बढ़ लेते हैं। इसमें इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस अगर गिवन होंगे तो आप कैसे बनाओगे, ठीक है, इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस। तो सबसे पहले बच्चों इंटेरोगेटिव जो सेंटेंसेस होते हैं ये कैसे बनते हैं हमारे? इंटेरोगेटिव सेंटेंस बनने की तीन टेक्निक होती है बच्चे, how family, W H family और बाय हेल्पिंग वर्ब। तो सबसे पहले आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे बाय हेल्पिंग वर्ब कि हेल्पिंग वर्ब से अगर क्वेश्चन होगा तो आप एक्टिव से पैसिव कैसे बनाओगे। ठीक है, तो देख लेते हैं एक बार, स्टेप बताती हूँ मैं आपको। मान लीजिए यहाँ पर एक सेंटेंस होता, प्रेजेंट टेंस से स्टार्ट करते हैं। अगर यहाँ पर सेंटेंस होता डज ही लर्न वोकैब, क्या वह वोकैब याद करता है, डज ही लर्न वोकैब। ठीक है, अब ये देखिए जब जब आपके सामने ऐसा सेंटेंस आएगा तो क्योंकि आप बिगिनर हो तो आपको एक दो स्टेप यूज करने पड़ेंगे, राइट। जब आप इसकी अच्छी प्रैक्टिस कर लोगे तो आप बिना स्टेप्स के सीधे आंसर पे जाओगे। ठीक है, कैसे देखो एक बार स्टेप बताती हूँ। सबसे पहले आपको यहाँ पर दिखा डज, आप इसको सिंपल सेंटेंस में कन्वर्ट करिए, यानी कि ही आपका सब्जेक्ट पहले आ जाएगा। डज समझा रहा है कि यहाँ पर सिंपल प्रेजेंट टेंस यूज होगा, और क्योंकि थर्ड पर्सन सिंगुलर है तो यहाँ पर आ जाएगा लर्न्स, और आगे मैंने लिख दिया बच्चे वोकैब। अब ये सिंपल सेंटेंस है, ही लर्न्स वोकैब। ऐसा करते ही आपने अभी अभी सिंपल प्रेजेंट टेंस का बनाना सीखा है, राइट। तो क्या करोगे देखो, वोकैब इधर ले आओ इसको, लर्न्स यहाँ पर प्रेजेंट टेंस है, प्रेजेंट टेंस की हेल्पिंग वर्ब क्या होती है, इज एम आर, यानी कि वोकैब इज। ठीक है, मेन वर्ब जाएगी अपने थर्ड फॉर्म में, लर्न्ड और बाय हिम, ही का आप क्या बना दोगे, ऑब्जेक्टिव केस। अब ये हमारा सिंपल सेंटेंस इसका आंसर है, vocab is learned by him. लेकिन हमारा जो क्वेश्चन है वो इंटेरोगेटिव का है बच्चों, तो इंटेरोगेटिव का जवाब हमेशा इंटेरोगेटिव से देना है। तो आपको क्या करना होगा, हेल्पिंग वर्ब और सब्जेक्ट को चेंज कर दो, यानी कि is vocab, is vocab learned by him, और लास्ट में लगाइए साइन ऑफ इंटेरोगेशन। ठीक है, तो ये हमारा बना बच्चों डज ही लर्न वोकैब, और उसका आंसर है is vocab learned by him. Clear. अब ये स्टेप आपने यूज करे just to learn the things, चीज़ों को सीखने के लिए। जब आप अच्छी प्रैक्टिस कर चुके होगे तो आप क्या करोगे, आपने जैसे ही क्वेश्चन में देखा डज, आप सीधा उस ऑप्शन पे जाओगे जिसमें इज एम आर हो। ठीक है, और क्योंकि वोकैब के साथ क्या आएगा इज, आप सीधा आंसर करोगे is vocab learned by him. Clear. अगर यहाँ पर होता डिड, पास्ट टेंस होता, हम सीधा उस ऑप्शन पे जाते जहां पर वॉज होता, क्योंकि सेंस और टेंस हम चेंज नहीं करते वॉइस में। ठीक है, वो क्या करेगा, प्रेजेंट का क्वेश्चन है, दो ऑप्शन प्रेजेंट का देगा, दो पास्ट का देता है। ठीक है, तो आपको क्या करना है, प्रेजेंट का जवाब प्रेजेंट से देना है, पास्ट का जवाब पास्ट से देना है। क्लियर।